हालो फ्रेंड्स, डियर अश्टर डेचर में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज का जो टॉपिक है वो है बिहार पुलिस सब ओडिनेस सर्विस कमिशन की तरफ से एक बहुत ही अच्छी वेकेंसी आई है जो भी केंड़िट बिहार के स्थाई निवासी हैं उनके लिए सबसे अच्छी अपोर्चिनिटी यहां पे आई है और जो भी अधर अश्टेट के केंड़िट है वो भी यहां पे अपलाई कर सकते हैं काफी अच्छी वेकेंसी है इसमें अच्छा पोश्ट दिया गया है इसमें और एज लिमीट कैसे आवेदन करना है क्या क्या चीज इसमें आप लोग को लगने वाला है कितने एक्जाम होने वाले हैं कितने एक्जाम होने के बाद क्या होने वाला है कितने पर्शेंट चाहिए EBC, OBC, HD जितने भी सारे कंडेट है कितने फिस लगने वाले है सब को आपको एक ही वीडियो में आपको क्लियर करने वाले है ये जो वेकेंसी है वो बहुत अच्छी वेकेंसी है बिहार पुलिस सब ओर्डिनेट सर्विस कमिसन की तरफ से ये बहुत दिनों के बाद ये वेकेंसी आई है जो भी कैंडेटि लिजीबल है ये इस चैनल पे नए है और इस वीडियो को सब्स्राइब करते चलेगा क्योंकि इस तरह का वीडियो हमेशा आपके लिए हम लाते रहते हैं तो देड़ न करते हैं वीडियो को अस्टार्ट करते हैं तो चले फ्रिंट्स यहाँ पे वीडियो अस्टार्ट हो चुकि है जो की BPSC के तरफ से ये जो वेकेंसी आई है इसमें जो है आवेदन की परकिरिया जो अस्टार्ट होने वाली है वो 168-2020 यानि की रवीवार से स्टार्ट हो जाएगी और 23-23 जो दिया गए और 24-9-2020 यानि की गुरुवार को ये खतम होने वाली है बिग्यापन संख्या 3-2020 दिया गया है पोश्ट की संख्या के बाद कहले तो इसमें दो पोश्ट दिया गया है पहला जो पोश्ट है पूलिस अवर निरिच्छा का दूसरा प्रचर अवर निरिच्छा क्यानि इसकी इसमें जो दोनों में बेतनमान होने वाली है वोर दोनों में बेतनमान एक ही ही होने वाली है पहला जो पोस्ट में रिक्तियों की संख्या जो है 1,999 है और दूसरे पोस्ट में जो है 215 पोस्ट होने वाली है इसमें और भी चीज बतादू कि सबसे पहले आविदन करने के प्रारांबिक परिच्छा में तो दो सवोगी होगी और क्यूशन जो होने वाले हैं इसमे जो है तीस पर तीसा से कम अगर आप लाते हैं तो आपको आसा फल्गोसित कर दिया जाए हैं एक खुशकबरी और है कि जितने भी केंडिट हैं एक हजा नौसो अन्ठार में जो पोस्ट दियेगा उसका बीस गुना आप याथियों को पहला परिच्छा में आप लोगों को बुलाया जाएगा ठीक है ये सबसे अची खुशकबरी है दुसरे नंबर पर आता है मुख परि लोगता सारे मिली जूली रहेंगे और इसमें भी 200 नंबर का होंगा और 100 किशन होने वाले और दो घंटा का अब दिका आप लोगों को देने वाला है और नेगेटी मार्किंग के बाद करने तो नेगेटी मार्किंग आप लोगो 0.2 कटा जाएगा और सारे केंड़ेट जो को सबस्क्राइब करते चलेगा ठीक है अगला जो है इसके बाद आप लोगो मेरिट लिष्ट लगने वाला है अमेरिट लिष्ट लगने के बाद आप लोगो चैन होगा और इसमें जो पीटी के बाद करने तो पीटी जो आप लोगो दिया गया है वो आतिया पिछड़ा के उनको 155 cm का हाइड दिया गया है पूर्सों के लिए सिना के बात करने तो इसमें बीना फुला 81 और फुला का 86 है अनुस्यशी जाती का 79 और 84 इस तरह से आप लोगों को दिया गया है पूर्सों की दोड़ की बात करने तो दोड़ जो है एक मिल का होने वाला जो की 36 सेकंड का होने वाला है जो भी विद्यार्थी समय असा फल होते हैं तो उसको अदम निकाल दिया जाएगा महिलाओं की बात कर ले तो उसमें जो है उची कोट की बात कर ले तो इसमें जो है पूर्सों के लिए निंतम चार फीट होने वाली महिलाओं के तीन फीट लंबी कोट की बात कर ले तो निंतम बारा फीट महिलाओं के लिए निंतम नौ फीट गोला फेक की बात करने तो पूर्सों के लिए 16 पॉंड महिलाओं के लिए 12 पॉंड की अवसकता है इसमें दो पोश्ट होने वाली है पहला जो पोश्ट था वो बिहार पुलिस यानि की पुलिस यानि की रिच्छा का था इसमें जो है अनुसेची जाती पत्यान पिछड़ा सभी का पदों की संखिया और रिक्ति की संखिया इसमें इंडिकेट कर दी गई है अगला जो बात कहले है यह सैची योगता के अनुसार जो है आप लोगो 35% यह जो महिलाओं का जो दिया गए और अच्छन इसमें आप लोगो मिलेगा जो भी कैंडिड महिला है इसमें जो 35% पूरा इसमें आप लोगो होने वाला है बिहार पुलिस बिहार सरकार ने यह जो यह सोतंतर से नानी और पोता पोती जो भी नतनी है और जो भी यह कैंडिड सोतंतर से नानी में है उनका जो नाती पोती जो भी है उनको जो है है 40% जो है उनका भी सीट इसमें अना रचीत खुस्ट कर दिया गया है 19 अदूसरा जो पोस्ट होने वाला consent का पोउच्ट होने वाला है और इसमें जो अनुस्विचित 117 जो की अनरचित किर दिया गया और आगा की बात बता दू कि इसमें जो है अपर निव्टी पुर्भूत सायंwide के उम्र में तीन वर्स तथा परतीरचा चाहिए समया सभा है यानिद इतिक नहीं नहीं चाहिए ठीक है 57 बस से पहले जो भी पुरुभूत में साइनिक में रहे हैं उनसे पहले इनका होनी चाहिए online जो अब एदन पत्र की जारी की जाएगे वो 24-9-2020 को निर्धारीत हैं इसमें जो है 24-9-2020 तक ही यह जो है online आप लोग कर सकते हैं बात जो है डेट कोई भी डेट बढ़ाए नहीं जा सकता और भी जो दिया गया है कि अत्यांत पिछड़ा पिछड़ा बर्ग जो भी है उसको जो है 700 रुपिया यानि कि और अवयदन किजए गा तो मॉवाइल फोन आईडी नंबर इमेल अईडी जोतने भी हैं वो सही आपको भरना अलग अलग अप Лोग एमेल आईडी से आप लोग डालते हैं और मुबाइल नंबर से तो आप लोगो अगर मैच होता है तो आप लोगो reject कर दिया जाएगा ठीक है आवेदन का नाम direct recruitment यानि कि 10 था matriculation में जो भी आप लोगो होने वाला उसमें सिरी मती, डॉक्टार इस सरह का आप लोगो कोई भी इलिकेट नहीं होनी चाहिए राष्टियता की बात कर ले तो आप लोगो ये भारत सरकार यानि की भारत का आप लोग नागरिक होने वाले हैं अगर भारत का आप लोग नागरिक हैं तब ही आप लोग आवेदन कर सकते हैं अधर शेट वाले भी आप लोग को कामाने वाला है वर्ग की बात बता दो तो EBC, OBC, HD जो भी कंडियेट हैं पंजी करन जब आप लोग के जेगा तो उस वक्त जो है आप लोग को उसमें वहाँ पर प्रस्तूत करना होगा देखे यहाँ पर एक सबसे बड़ी चीज दिया है कि EBC, OBC, HD जो भी आव हो सकता है जरूरत आप लोग को पढ़ने वाला है इसमें जो है डिरेक्ट विक्मिन अगर जो है एक चीज और बता दू कि EBC, OBC, HD जो भी कंडियेट हैं वह सर्टिफिटेक बनाने के साथ साथ उसमें जो है एक जर्वरी 2020 से पहले यह जो निम्तम आई जो दिया गया है यह है कि गवर्नमेंट बिहार के निवासी हैं और इंप्लाइं हैं उनके लिए यह इवी सी, OBC, HD उनको भी 45 साल और पांस चील रिलेक्सेशन चूट दिया गया है इडिटेल्स की बात कर आगर आप लोग का फॉर्म गलती हो जाता है पंजी करन गलती हो जाता है तो इसमें जो लिखे हैं इसमें आप लोगो सोस समझ कर और शही से आपको अवयदन करना हो एक बार शमिट होने के बाद पंजी करने कोई परवर्थर नहीं किया जा सकता तो एक ही बार आप लोग को अवेधन करना है और वो सही से करना होगा यह जो बेवसाइट दिया गए इस बेवसाइट से आप लोग को अवेधन करना होगा पहला जो है रिजिटेशन करना उसके बाद फिर फी पिमिंट है और उसके बाद आप लोग को फॉरम को फील करने वाला है कुछ खास इसमें नहीं दिया गया और इसमें पीता का नाम जो भी डॉक्मेंट जो लिखा हुआ है वही इसमें होनी चाहिए विवाही की सिती है या नहीं इस तरह का आप लोग को आविधन के समय आप लोग को पूछा जाएगा पता जो है आप लोग को सही से अभी candidate नहीं है, पैता को सही सभरना है, अस्थाई निवासी बिहार के हैं या नहीं, ये भी आप लोगो वहाँ पे mention करना होगा, अगर आप लोगो अभी दन रदी करन करना, यानि कि cancel application करना, तो सबसे पहरे तो आप लोगो बदा दूँ कि cancel का भी option आएगा, लेकिन आप लो जो भी पंजी के run किये हैं, उस पे जो है OTP आएगा, और उस OTP को अगर आप डालते हैं, तो यहाँ पे आप लोगो को cancel भी कर दिया जाएगा, तो अगर आप लोगो गलत होता है किसी भी परकार का, तो आप cancel कर सकते हैं, लेकिन उसमें आप लोगो फी का payment का जो भी किये है वो दूसरे payment आप लोगो वापस नहीं किया जाएगा, और जो भी केंजे सोच रहे हैं कि अलग अलग नामों से आविदन करें, दो, तीन, चार अप अपलिकेशन आगर आविदन करते हैं, तो आप लोगो reject कर दिया जाएगा, और हो सकता है आप लोगो किसी भी तरह का इसम भाग लेनी के अनुमती नहीं दे, अगर कोई महिला गरवती हैं, पाई जाती है, सरीलिक दस्ता के अनुसर, तो उनको जो है, आयोग अगदम घोशित कर दे जाएगा, उनको बाहर कर दिया जाएगा, ठीक है, मेगा सुची के अनुसर, यहाँ पर मेगा सुची भी दिया ग तो यह इसके अंदर ही आप लोगो को अविधन कर लेना है, और एमिल आइटी, खास कर के एमिल आइटी ओ लिकि है, जो भी इमेल आइटी ओ मवाल नंबर है, वह आप लोगो सही भरना है, लिखित परिच्छा 2 चर्णो में होने वाली है, पहला जो है भी होदू है, फो पी का इसमें जो है नेगेटी मार्क होने वाला है और जो भी गंड़िट नहीं चैनल को सबस्कार कर लिजेगा क्योंकि इस तरह का भेकेंसी हमा मेंसा आपके लिए लाते रहते हैं तो आप लोग आवेदन अच्छी तरह से करें जो भी कंडियेट नहीं इस चैनल को सब्सक्राइब करिएगा तो यहाँ पर वीडियो देखने के लिए थैंक्यू और धन्यवाद